नमस्कार दोस्तों, गाय पालने का काम सिर्फ अहीरों का ही है। सिर्फ अहीर ही गाय पाल सकते हैं। ये बस अहीरों और यादवों की पुश्तैनी काम है, वही ये करें वही ये करते आए हैं। इसके अलावा उनको कोई और काम नहीं करना चाहिए। दोस्तों ऐसा हम नहीं कह रहे, खुद यूपी सरकार के एक मंत्री कह रहे हैं। यूपी की योगी सरकार में कैबिनेट मंत्री lakshmi narayan चौधरी ने सपा प्रमुख akhilesh yadav को उनका पुश्तैनी काम याद दिला दिया है। एक चैनल से बातचीत के दौरान मंत्री ने कहा, वो मुद्दे से भटक रहे हैं। अरे अहीरों का काम ही जानवर पालना था, वो अपने पैतृक धंधे को ही भूल रहे हैं। गाय और भैंस पालना तो अहीरों का मुख्य काम था। मंत्री के घर में पैदा हुए, मुख्यमंत्री के घर में बड़े हुए, आसमान से टपके हैं, इसलिए उन्हें बार-बार यही बात याद आती है। उनके तो पूर्वजों का यही धंधा था। जिस नंद बाबा के वंशज बनते हैं उन नंद बाबा के 9 लाख गाय थी। लेकिन akhilesh yadav ने आखिर ऐसा क्या कह दिया कि मंत्री जी उन्हें उनका पैतृक काम याद दिलाने लग गए। चलिए वो भी समझ लीजिए। दरअसल यूपी में विधानसभा का मानसून सत्र चल रहा है। पहले दिन ही akhilesh yadav ने आवारा पशुओं के मुद्दे को उठाया था। आवारा पशुओं के मुद्दे को लेकर सीएम yogiadityanath और सरकार को वो अक्सर घेरते रहते हैं। प्रदेश में आवारा पशुओं से कई घटनाएं हो चुकी हैं अब तक, जिन्हें akhilesh yadav प्रमुखता से उठाते हैं। लेकिन इस बार सदन में जब ये मुद्दा उठा तो कैबिनेट मंत्री ने पूरे अहीर समाज का अपमान कर दिया। Akhilesh ने उनके इस बयान पर ट्वीट भी लिखा है। उन्होंने लिखा, उन शक्तिहीन बेबस मंत्रियों की व्यक्तिगत टिप्पणी का क्या जवाब देना, सरकार में जिनकी कोई गिनती तक नहीं है। हमारी तो यही प्रार्थना है कि बेचारगी से त्रस्त ऐसे मंत्री जी को सन्मति दे भगवान। यदि अहंकार से मतिभंग होने का कोई उपचार होता तो हम उनके लिए भी सच्चे मन से प्रार्थना करते। उनके इस आपत्तिजनक बयान पर अब घमासान मच सकता है दोस्तों। अभी तक samajwadi party मणिपुर और बाकी मुद्दों पर फोकस कर रही थी, लेकिन अब lakshmi narayan चौधरी ने एक नया मुद्दा दे दिया है। akhilesh yadav पर दिए गए इस बयान को सपा पूरे अहीर समाज का अपमान मान रही है। आप मंत्री जी के इस बयान पर क्या कहेंगे, हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा। ये खबर आप bharat ek soch पर देख रहे हैं। मेरा नाम फरहीन अंसारी है। जय हिंद, जय भारत।
दोस्तों, यूपी की धुआंधार राजनीतिक खबरों के लिए Bharat ek soch को सब्सक्राइब जरूर करिए और बगल वाली घंटी जरूर दबाइए, क्योंकि अगर आप एक बार नोटिफिकेशन बेल दबा देंगे तो आपको हमारे नए वीडियो की सूचना बिल्कुल मुफ्त में मिल जाएगी और आप जब चाहे जानकारी से भरा वीडियो अपनी मर्जी के मुताबिक देख पाएंगे। चलते हैं, जय भीम, जय भारत।